चलिए दोस्तों हम लोग स्टार्ट करते हैं ANALYSIS आपकी SHIFT 3 की। इसके बाद हम लोग SHIFT 4 की भी ANALYSIS देखेंगे। देखिए रीजनिंग का सेक्शन पहले दो शिफ्ट की तरह ही बहुत ज़्यादा आसान है दोस्तों, बहुत ज़्यादा आसान। इसमें आराम से 38 टू 40 क्वेश्चन अटेम्प्ट सबके वही हो रहे हैं, 38 टू 40 क्वेश्चन बहुत ज़्यादा ईजी आया है। 40 का 40 क्वेश्चन आपका ईजी आ रहा है। इसमें 4 सेट पजल के आए हैं, उसमें 5 आ रहे थे, इधर अभी कितने सेट आए हैं आपके? 4 ही सेट आपके पजल के आए हैं दोस्तों। तो ये एक लीनी-, लीनियर सीटिंग अरेंजमेंट आया है जिसमें क्या है अनसर्टेन नंबर ऑफ पीपल है, और एक लीनियर सीटिंग अरेंजमेंट आया पैरेलल रो का आया है। क्लियर है, बहुत सिंपल आ रहा है, छोटे छोटे से पजल आ रहे हैं। पजल एंड सीटिंग अरेंजमेंट आपका 20 क्वेश्चन आया है, अल्फाबेट का से एक क्वेश्चन आया, अल्फा न्यूमेरिक सीरीज से 4 क्वेश्चन आया आपका, ऑर्डर एंड रैंकिंग से 5 क्वेश्चन आए, इनइक्वालिटी से 5 क्वेश्चन, बहुत ज़्यादा ईजी दोस्तों, बहुत ईजी। उसके बाद आपका ब्लड रिलेशन से 3 क्वेश्चन आया है, देखिए मिसलेनियस से 2 क्वेश्चन। देखिए कोई सैलोलिज्म नहीं आया है, जैसा कि आप देख रहे हैं सैलोलिज्म नहीं आया। पहले दोनों शिफ्ट में सैलोलिज्म आया था, इस वाले शिफ्ट में सैलोलिज्म नहीं आया है। ठीक है दोस्तों, इनइक्वालिटी चाहिए इन दो, इन शिफ्ट में। डे बेस्ड पजल आया है, देखिए एक आपका linear seating arrangement straight line वाला आया है दोस्तों। न्यूमेरिकल का भी देखिए 2 डाटा इंटरप्रिटेशन है, एक टेबुलर डीआई एक आया है, एक आपका लाइन ग्राफ आया है दोस्तों। यहाँ पे देखिए 10 क्वेश्चन डाटा इंटरप्रिटेशन क्या है, 5 question wrong number series, wrong number series आपके शुरू के भी शिफ्ट में आई थी दोस्तों। 12 क्वेश्चन सिंप्लीफिकेशन के, 13 अर्थमेटिक वर्ड प्रॉब्लम। शुरू के 2 शिफ्ट में क्या आया था दोस्तों, यहाँ से 10 क्वेश्चन आया था, ये 15 क्वेश्चन आया था। ये पहले और दूसरे शिफ्ट में ये प्रोसेस रहा था, लेकिन अभी क्या हुआ, सिंप्लीफिकेशन के 2 क्वेश्चन बढ़ गए, अर्थमेटिक वर्ड प्रॉब्लम घट गया, तो ये शिफ्ट और ज़्यादा आसान हो गया। तीसरा वाला शिफ्ट आपका और ज़्यादा आसान हो गया दोस्तों। ठीक है, चलिए बात करते हैं SHIFT नंबर 4 की। उसके बाद ये भी बताएंगे जिनका पेपर बचा हुआ है उनको क्या करने की ज़रूरत है। तो SHIFT नंबर 4 की बात करते हैं। रीजनिंग इस शिफ्ट में भी बहुत ज़्यादा आसान है, वेरी ईजी आया है, बहुत आसान आया है। Attempt are on the higher side, attempt बहुत ज़्यादा है रीजनिंग का सब। ये इस वाले शिफ्ट में भी सब 38 40, 38 टू 40 क्वेश्चन सब लोग बना कर आ रहे हैं, 38 टू 40 क्वेश्चन, यही अटेम्प्ट आपका रह रहा है रीजनिंग में। ठीक है, सुबह से यही चल रहा है। Order and sequence based puzzle आया है, ऑर्डर वाले और सीक्वेंस वाले पजल आए हैं। ठीक है, वेट वजन दिया हुआ है ग्रुप ऑफ पीपल का, एक मंथ बेस देखिए रिपीट हो रहा है, ये पीओ में भी रिपीट हो रहा है आपका और क्लर्क में भी। फ्लैट और फ्लोर बेस्ड ये भी देखिए पीओ में भी आ रहा था बार बार ये, और क्लर्क में भी ये रिपीट होता चला जा रहा है। ये पजल आपका बॉक्स पजल, बॉक्स पजल भी देखिए आ रहा है, उसमें भी आ रहा था, पीओ में भी एंड क्लर्क भी। ये सब कुछ पजल ऐसे हैं जो बार बार रिपीट हो रहे हैं इस फॉर्मेट के पजल। थोड़ा सा प्रैक्टिस आप लोग कीजिए अलग से भी। देखिए पजल एंड सीटिंग अरेंजमेंट के 20 क्वेश्चन है, अल्फाबेट के 2 क्वेश्चन, अल्फा न्यूमेरिक सीरीज के 5 क्वेश्चन यहाँ पे आए हैं। Identify the odd one out, यहाँ पे एक क्वेश्चन आया है जो अब तक अभी पहली बार पूछा गया है।
देखिए दोस्तों चाइनीज़ कोडिंग डिकोडिंग के तीन चार क्वेश्चन आए आपके, तीन चार क्वेश्चन चाइनीज़ कोडिंग डिकोडिंग क्या है, एक क्वेश्चन आपका आया है नंबर बेस से, वही होता है ना कि ऑड में से तीन घटा दिए इवन में दो जोड़ दिए, वो नंबर वाले फॉर्म जो होते हैं। क्लियर है। जैसे मान लीजिए five six three four nine ऐसे दे दिया, बोला ऑड में से तीन घटा दिए तो ऑड वाले जगह कितना है तीन, इसमें से तीन घटा देंगे तो जीरो हो जाएगा, इसमें से तीन घटा देंगे छः, इवन में दो जोड़ दिए तो छः, इसमें भी तीन घटा देंगे तो दो, इसमें दो, इसमें दो जोड़ देंगे तो छः। पूछेगा कितने ऐसे टर्म है जो रिपीट हो गए थे, यहाँ पे कितने पूछ रहे हैं, एक वन टू थ्री, तो थ्री ऐसे नंबर हो गए, तीन बार रिपीट किया है सिक्स, तो एक ही नंबर है जो तीन बार रिपीट किया है दोस्तों, एक से ज़्यादा बार आएगा, ये पूछता है क्वेश्चन आपसे। चलिए डायरेक्शन सेंस के आपके तीन क्वेश्चन आए। सेलोलिज्म, देखिए सेलोलिज्म वापस से आ गया इसमें, लेकिन इनइक्वालिटीज नहीं आया है, इन इनइक्वालिटीज नहीं आया दोस्तों, वही हम लोग देख रहे हैं, सेलोलिज्म पूछ रहा है तो इनइक्वालिटीज नहीं, इनइक्वालिटी पूछ रहा है तो सेलोलिज्म नहीं। ठीक है, बॉक्स पजल आया, बॉक्स पजल वापस से आया, कितने छः बॉक्सेस हैं। अब यहाँ पे बात करते हैं यहाँ पे क्वांट की, क्वांट सेक्शन में भी दो डाटा इंटरप्रेट डी आई आया है, वो बहुत आसान है, टेबुलर डी आई है और लाइन ग्राफ, उसमें बार ग्राफ था और लाइन ग्राफ था, इसमें टेबुलर डी आई है और लाइन ग्राफ, बहुत ज़्यादा आसान है। दस क्वेश्चन आपके टेबुलर डी आई के। MISSING NUMBER SERIES, देखिए अभी तक जो आ रहा था ना वो रॉन्ग आ रहा था, RWRONG NUMBER SERIES आ रहा था आपका, फर्स्ट में भी आया है आपका, सेकंड में भी आया है और थर्ड में भी आया है। नहीं दोस्तों सेकंड में आपका मिसिंग आया था, फर्स्ट और थर्ड में रॉन्ग आया है और आपका यहाँ पे MISSING NUMBER SERIES आया है किसके शिफ्ट में दोस्तों, तो सेकंड में और ये आपका फोर्थ में, सेकंड में एंड फोर्थ में। तो फिफ्थ शिफ्ट में हम लोग इस पैटर्न पे आधार पे आधारित करेंगे तो चांसेज हैं आपका, मैं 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 गेस करूंगा कि मिसिंग नंबर ही आएगा दोस्तों, MISSING NUMBER SERIES ही आएगा। वो अल्टरनेट वाला कोई हिसाब नहीं है कि अल्टरनेट देख नहीं, चांसेज हैं कि मिसिंग नंबर ही शामिल है। फिफ्थ शिफ्ट में भी मिसिंग नंबर ही पूछा जाएगा। सिंप्लीफिकेशन के देखिए दो क्वेश्चन आपके बढ़ गए, पहले दस आ रहे थे और ये कितने क्वेश्चन आ रहे थे, दस क्वेश्चन आ रहे थे, ये आपके बारह क्वेश्चन हो गए दोस्तों, दस के बदले कितने हो गए बारह, और अर्थमेटिक वर्ड प्रॉब्लम पंद्रह आ रहा था, ये आपका बारह हो गया। उम्मीद करते हैं समझ आ गया होगा आपको ये टोटल चालीस, और बहुत ज़्यादा ईजी है दोस्तों। तो दोनों शिफ्टों की एक बार एनालिसिस हम लोग करके एक बताते हैं। तो आपका देखिए दोस्तों थर्ड शिफ्ट में भी मैं यही कहूँगा सेवेंटी प्लस अटैम्प्ट है, गुड है, सेवेंटी फाइव प्लस अटैम्प्ट है, वेरी गुड। फोर्थ शिफ्ट में भी एकदम सेम फ्लो में शिफ्ट बढ़ा रहा है, जैसे पीओ में थोड़ा चेंज हो रहा था, यह भी सेम पैटर्न में चल रहा है। पीओ में तो थोड़ा फ्लक्चुएशन हुआ है शिफ्ट में, यहाँ चारों शिफ्ट में मिला के आज का उन्नीस सितंबर का जो आपका डेट है दोस्तों, उन्नीस सितंबर में अगर आपने seventy five plus minus two three question आपने कर रखे हैं तो आपका गुड अटेम्प्ट है, सिलेक्शन आपका हो जाएगा। तो दोस्तों इन लोगों को क्या करना है, तो इन लोगों को यही करना है, तो I B P S P O का मॉक टेस्ट लगाइए, I B P S P O का मॉक टेस्ट लगाइए, ज़्यादा से ज़्यादा प्रैक्टिस कीजिए दोस्तों। इन लोगों के लिए यही मैं कहूँगा। और जिनका शिफ्ट का पेपर बचा हुआ है वो देखिए क्या करें, तो सिंपल सिंपल और इजी क्वेश्चन किसका, सिंप्लीफिकेशन का दोस्तों, अप्रोक्सीमेशन का और सीरीज का। सीरीज में आपका दोनों सीरीज कौन सा दोस्तों, रॉन्ग सीरीज भी और मिसिंग सीरीज भी। सिंपल और इजी क्वेश्चन, आप सिंप्लीफिकेशन, अप्रोक्सीमेशन और सीरीज का प्रैक्टिस करें। और अगले वीक में अगर आपका पेपर है दोस्तों तो आप थोड़ी बहुत डीआई की भी प्रैक्टिस करके जाएं और थोड़ा बहुत अर्थमेटिक, आसान आसान से क्वेश्चन, लेवल वन वाले क्वेश्चन, अर्थमेटिक वर्ड प्रॉब्लम भी देख लें। पर मैं ये कहूँगा ये आप देख नहीं पाइएगा क्योंकि टाइम नहीं मिलेगा। तो इसके लिए जिनका नेक्स्ट वीक में है, नेक्स्ट वीक में जिनका छब्बीस सितंबर से पेपर है अगले वीक में, वो लोग क्या करें दोस्तों, पर डे एक दिन में सिक्स टू सेवन मॉक लगाइए, वहाँ से आपका सारा प्रैक्टिस होता रह जाएगा। क्योंकि दोस्तों इसके, इसके मॉक में क्या है ना कि आपको बहुत ज़्यादा टेंशन लेने की जरूरत नहीं होती, बहुत ज़्यादा ANALYSIS की जरूरत नहीं होती इसके मॉक टेस्ट में। तो ज़्यादा से ज़्यादा मॉक टेस्ट लगाइए और आसान वाले मॉक टेस्ट लगाइए, बहुत डिफिकल्ट वाले मॉक टेस्ट नहीं लगाइए। मॉक टेस्ट लगाते जाइए, आपका सारा चीज़ प्रैक्टिस होता चला जाएगा। हाँ, बस अलग से आप सिंप्लीफिकेशन, अप्रोक्सीमेशन और थोड़ा सा सीरीज की प्रैक्टिस कर लें। ये ऐसा इसलिए कह रहा हूँ मैं ताकि ये सब चीज़ें याद रहती है ना, तो फ्लो बना रहता है। जैसे वन से आपने एट देखा, वन से एट तो काफ़ी आसान हो गया। जैसे मान लीजिए ना आपने थ्री से आपने सिक्सटीन देखा, तो वैसे आपको सोचना पड़ता है, तो यहाँ से आपको क्लियरली दिखता है इंटू फाइव प्लस वन। ये सब चीज़ें क्लियरली दिमाग पर एकदम बैठी रहती है, ज़्यादा प्रैक्टिस कर लेते हैं तो, तो एग्जाम में काफ़ी बेनिफिशियल होता है इस चीज़ का। तो सिंप्लीफिकेशन, अप्रोक्सीमेशन की थोड़ी सी आप लोग अलग से प्रैक्टिस कर लें, मैं तो यही कहूँगा। सिंप्लीफिकेशन, अप्रोक्सीमेशन और सीरीज में आपका रॉन्ग नंबर सीरीज और मिसिंग नंबर सीरीज। और एक दिन में पाँच छः सात जितना मॉक टेस्ट लगा सकते हैं, पैंतालीस मिनट का मॉक टेस्ट पंद्रह मिनट थोड़ा बहुत देखिएगा, एक घंटा लग जाएगा, तो एक घंटा तो आप लोग निकाल सकते हैं दोस्तों। तो मैं यही कहूँगा जितना मॉक टेस्ट लगा सकते हैं एक दिन में लगाइए। नेक्स्ट वीक में भी जिनका पेपर है और जिनका पेपर अभी बचा हुआ है, जिनका पेपर अभी बचा हुआ है कल, उनके लिए ऑल द बेस्ट और अगले वालों के लिए भी ऑल द बेस्ट. फिर हम लोग रात में मिलेंगे, एक मेमोरी बेस्ड पेपर हम लोग डिस्कस करेंगे, मेमोरी बेस्ड पेपर होगा डिस्कशन आज नाइनटीन सितंबर के दिन का जो है रात में हम लोग डिस्कस करेंगे दोस्तों। और जिनका भी शिफ्ट बचा हुआ है उनके ऑल द बेस्ट, जिनका भी एग्जाम बचा हुआ है सबको ऑल द बेस्ट. चलिए आज की सेशन को हम लोग यहीं समाप्त करते हैं, फिर मिलते हैं रात में हम लोग मेमोरी बेस्ड पेपर डिस्कशन के साथ। धन्यवाद आप लोगों का।